Hello friend, cgpsc handwritten notes के यूट्यूब चैनल में ही आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। चलेगा जो हम लोग का छत्तीसगढ़ स्पेशल रिवीजन चैप्टर वाइज series चल रहा था, ये आपका क्लास नंबर एपिसोड नंबर छठवां है। अभी तक आप एक से पाँच तक नहीं देखें तो देख लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है। पूरे यूट्यूब में आप लोग ढूंढ लीजिएगा, मेरे अलावा कोई भी ऐसे टीचर नहीं हो जो आपको कंप्लीट टू the syllabus एक एक पॉइंट आपको करा रहा होगा। छत्तीसगढ़ का पूरा कंप्लीट हम लोग लाइन से ही चल रहे हैं, एक भी मिस नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो चलेगा क्लास नंबर छठवां स्टार्ट करते हैं और डेली नाइन पी एम में होती है, देख लीजिए करिए। थोड़ा सा गैप भी हो जा रहा है तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि जिस दिन भी आपकी क्लास हो आपको साढ़े आठ बजे नोटिफिकेशन मिल जाएगा। अगर आप चैनल सब्सक्राइब करके रखे हैं, बेल आइकन प्रेस करके रखें तो जैसे ही क्लास होना रहेगा साढ़े आठ बजे आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, ठीक है। चलेगा, एक बार शेयर कर दीजिए, फिर स्टार्ट करते हैं। कल हम लोग पढ़ रहे थे नल वंश चालू किए थे, आज उसी को एक बार रिवीजन करके शुरू से पढ़ते हैं। नल वंश का नोट्स आप लोग नहीं बनाए होंगे, मैं आपको हर क्लास में बोलता हूँ आप लोग कोरा पेज ले लीजिए और उसी में नोट्स बनाते जाइए। आपका लगभग बीस पच्चीस पेज में पूरा कंप्लीट हो जाना चाहिए छत्तीसगढ़ इतिहास। ऐसे करके शॉर्ट नोट्स आपको बहुत अच्छे से पढ़िए, जैसा हूबहू पेपर में आज आएगा, जैसा पैटर्न चल रहा है उसी पैटर्न में इंपॉर्टेंट टॉपिकों को हम लोग कवर कर रहे हैं, ठीक है। चलेगा, चलिए शुरू करते हैं। एक बार शेयर कर दीजिए, फिर नंबर नोट कर लीजिएगा जिन लोग भी नए होंगे यूट्यूब में देख रहे होंगे, पचहत्तर तिरासी छियासी चौवालीस इकसठ नंबर नोट कर लीजिए, इसके पर दिखाई दे रहा है पचहत्तर तिरासी छियासी चौवालीस इकसठ व्हाट्सअप नंबर है। इसमें आप व्हाट्सअप मैसेज करके हमसे जुड़ सकते हैं और सौ रुपये वाला बैच भी ले लीजिएगा, ठीक है। cgpsc prelims वाले भी होंगे, एएसआई वाले भी होंगे, कांस्टेबल वाले भी होंगे, परिचालक वाले, सभी लोग बैच ले लीजिएगा। सभी एग्जाम को कवर करवा के हम लोग प्रैक्टिस करवा रहे हैं, ठीक है। चलिए चालू करें। तो देखे थे आप लोग ने, हम लोग ने नलवंश तक पढ़ लिया था, नलवंश को भी आधा पढ़ लिया था, फिर से एक बार यहीं से स्टार्ट करते हैं। तो देखिए कि नलवंश सबसे लंबा समय तक चला है, चार से लेकर बारहवीं शताब्दी तक चला है। तो इसका थोड़ा सा डिटेल में पढ़ना पड़ेगा क्योंकि लंबा समय तक छत्तीसगढ़ में शासन किए। तो सबसे पहले पॉइंट है समय। समय याद रखिएगा चार से बारहवीं शताब्दी तक। क्षेत्र कौन सा था? बस्तर क्षेत्र था। प्राचीन इनकी दो राजधानी थी, ऊपर पढ़े इनकी दो राजधानी थी, एक कोरापुट थी, एक पुष्करी। तो प्राचीन राजधानी कोरापुट जो कहाँ उड़ीसा में है ना, और उसके बाद छत्तीसगढ़ में जब ये आए तो कहाँ बनाया आपने? पुष्करी। पुष्करी कहाँ? बीजापुर में ना, पुष्करी को बनाए। छत्तीसगढ़ में नलों की राजधानी क्या थी? पुष्करी, याद रखेंगे, ठीक है। तो नलवंश की दो राजधानी थी, कोरापुट और पुष्करी। अब आपको मैं बताया था किसी भी राजा किसी भी वंश के बारे में पढ़ो तो तीन चीज़ें पहले याद कर लो, प्रथम शासक, अंतिम शासक, प्रतापी शासक। ये तीनों आपको हर आ, शासन का आपको पता होना चाहिए जो भी वंश के आपके बारे में पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो देखिए प्रथम शासक कौन थे? वराहराज, ठीक है। छत्तीसगढ़ की बात करें हम लोग, ठीक है, वराहराज। अंतिम शासक कौन थे? नरेंद्र धवल। और सबसे प्रतापी शासक कौन थे? विलास। तो एक समय सबसे ज़्यादा नलवंश खिलेगा फूलेगा, ठीक है। अब देखिए कि लंबा समय तक चला है, तो इसके साथ साथ और छत्तीसगढ़ में ये बस्तर में थे, तो बाकी छत्तीसगढ़ में आसपास भी और भी तो दूसरे वंश वाले थे, तो कौन थे इनके समकालीन? तो छत्तीसगढ़ जो शासन करते थे वाकाटक वंश, ठीक है।
तो नल वंशों के समकालीन वंश कौन थे? वाकाटक वंश। क्लास देखने के बाद क्लास का नोट्स जरूर बनाइएगा, मैं बार बार बोल रहा हूँ, बहुत शानदार तरीके से आपको काम आएगा हर एग्जाम के लिए। देखिएगा वाकाटक वंश था, इनका पतन किसने किया? नल वंश को समाप्त हुआ ना भाई, चार से बारह है, तो बारह में किसने इनका पतन कर दिया? तो छिन्नक नागवंशी तथा पांडुवंशियों द्वारा इनका पतन किया गया। विशेषता क्या था? छत्तीसगढ़ का सबसे प्राचीन वंश ये है, ठीक है, चलेगा। अब इतना सारी चीज़ें तो पढ़ लिए, तो इसकी जानकारी कहाँ से मिला? आप लोग किसको आधार मान के पढ़ रहे हैं? कुछ तो जानकारी मिला होगा छत्तीसगढ़ में नलवंश संबंधित, तो चलिए उसी को देख लेते हैं क्या क्या अभिलेख मिला है नलवंश संबंधित। नाम याद रखेंगे, कल भी मैं इसको पढ़ाया था, रिवीजन कर रहे हैं। एडेंगा का मृदभांग कोंडा गांव में एडेंगा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बीसों बार पूछा गया है और आगे भी पूछेगा। कूट में इसी को डाल देते हैं तीन चार क्वेश्चनों को एक साथ मिक्स करके, तो कूट वाले क्वेश्चन के लिए परेशान नहीं होना है। आप बेसिक पढ़िए, अच्छे से पढ़िए, पूरा कंप्लीट पढ़िए, कुछ नहीं छूटेगा। एडेंगा मृदभांग किसका? वराह राज का, याद रखिएगा। रिद्धिपुर ताम्रपत्र जो अमरावती में है, किसका? रिद्धिपुर भवदत्त वर्मन का है। पड़िया पाथर लेख ये किसका है? जो उड़ीसा में मिला है, अर्थपति भट्टारक का है। केसरी बेड़ा ताम्रपत्र ये किसका? ये भी अर्थपति भट्टारक का है। पोड़ा का शिलालेख बहुत बार पूछा गया है, पोड़ा का शिलालेख स्कंद वर्मन का है, ठीक है। राजिम शिलालेख विलासतुंग का है, सबसे प्रतापी शासक था ना, इस बारे में पढ़ेंगे अभी। तो राजिम शिलालेख विलासतुंग का है, राजीव लोचन मंदिर बनवाया है ना, वही ये शिलालेख भी रखा है, राजिम शिलालेख, ठीक। तो इतने आपको तो एकदम कंठस्थ होने चाहिए। कितना हो गया? एक दो तीन चार पाँच छः, ये छः एकदम याद होने चाहिए आपको। एडेंगा कहाँ है? कोंडागांव। वराराज, रिद्धिपुर ताम्रपत्र का है, भवदत्त वर्मन का है, अमरावती में मिला है। पड़िया पाठक किसका? अर्थपति भट्टारक का, एक और है केसरी बेड़ा। तो दोनों याद रखेंगे, अर्थपति भट्टारक का पड़िया पाथर लेख और केसरी बेड़ा। पोड़ागढ़ किसका है? स्कंद वर्मन का, और राजिम किसका है? विलासतुंग का, ठीक है। चलेगा, आगे देखते हैं। चले आगे भी देखेंगे, आगे एक बार अच्छे से नोट्स बना लीजिएगा, मैं बार बार बोल रहा हूँ। कुलिया, कुलिया दुर्ग में है आपका। मृदभान मिला है यहाँ से, किसका है? तो नंदराज और स्तंभराज का। अब प्रयाग प्रशस्ति लेख जो समुद्रगुप्त के दरबारी कवि थे उनके द्वारा भी इसके उल्लेख मिलता है, किसका? नलवंश संबंधित जानकारी भी इसमें भी है प्रयाग प्रशस्ति में। रिद्धिपुर ताम्रपत्र में प्रभावती गुप्त वाकाटक वंश की जानकारी है, ठीक। ऐहोल प्रशस्ति अभिलेख किसका? चालुक्य शासक पुलकेशिन द्वितीय का है, ठीक है। उदयेंद्र ताम्रपत्र ये किसका? पल्लव शासक नंदीवर्धन। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बस ये इतना आप एकदम कंठस्थ कर लीजिएगा, इतना आपको याद होना चाहिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, कल ये पढ़ लिए थे। अब मेन देखेंगे, मेन नलवंश के संस्थापक कौन है? तो व्याघ्रराज है, ठीक है। उसके बाद जो मेन प्रथम शासक या बोला जाता है वास्तविक संस्थापक वराहराज हैं। उसके बाद भवदत्त वर्मन, फिर दो हिस्से में गया ये, एक अर्धपति भट्टारक, इसकी मृत्यु हो गई, फिर स्कंद वर्मन आया, फिर पृथ्वीराज आया, फिर विरूपाक्ष, विलासतुंग, ठीक है। इतना हमको पढ़ना है। चलिए अब एक एक करके देखेंगे। पहले देख लेते हैं प्रमुख शासक के बारे में शॉर्ट में।
कौन किसको हराया था, जो क्वेश्चन बनता है आपका वनडे एग्जाम में। व्याघ्रराज, व्याघ्रराज को समुद्रगुप्त ने पराजित किया था, पढ़ते हैं, दो लोगों को पराजित किया था, पढ़ते हैं ना, दक्षिण कौशल के महेंद्र और महाकांतार के व्याघ्रराज। तो यही वही व्याघ्रराज है, नलवंश के शासक थे, ठीक है, जिसको समुद्रगुप्त ने पराजित किया था, ठीक। अब ये पराजित हो गया था, ऐसी चर्चा। अब ये यहाँ छत्तीसगढ़ में कौन आए, मेन कौन प्रथम शासक बना, तो वराहराज, ठीक है। इस वंश का प्रथम शासक कौन था, वराहराज था। फिर आते हैं भवदत्त वर्मन, सर्वप्रथम भट्टारक की उपाधि धारण की। फिर अर्थपति, पोड़ागढ़ शिलालेख में पहला शासक कहा गया इसको, तो पोड़ागढ़ शिलालेख में, में पहला शासक किसको कहा गया, अर्थपति को, लेकिन मेन कौन है, वराहराज है, याद रखिएगा। सबसे बड़ा साम्राज्य नलवंशों का किसके शासनकाल में था, तो स्कंद वर्मन के शासनकाल में सबसे बड़ा नलवंश का साम्राज्य था। फिर नंदराज आएगा, दुर्ग के कुलिया से प्राप्त मृदभांग से जानकारी मिलता है। फिर उसके बाद स्तंभ राज आए, फिर पृथ्वीराज, विलास तो उनका पितामह बोला जाता, दादाजी, इसका तीन वंश पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। पृथ्वीराज का बेटा विरूपाक्ष, विरूपाक्ष का बेटा विलासतुंग। अब इनके बारे में कोई जानकारी नहीं है पृथ्वीराज के बारे में, विरूपाक्ष के बारे में, तो सीधा बोल दिए कि विलासतुंग सर्वाधिक प्रतापी राजा था, इसके पिता कौन थे, विरूपाक्ष, उसके पितामह कौन थे, पृथ्वीराज, ठीक है। पृथ्वी व्याघ्र फिर आए, उदयेंद्रम दानपत्र में इसका उल्लेख है, पृथ्वी व्याघ्र था। फिर भीमसेन आए, शैव धर्म का अनुयायी था। फिर नरेंद्र धवल अंतिम शासक। इतने के बारे में हमको पढ़ना था नलवंश का। अब कुछ थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, उसका डिटेल देख लेते हैं और, ठीक है, बने रहिएगा, अंतिम तक बने रहिएगा, पूरा क्लास देखिए, एक भी क्लास मिस मत कीजिए। नोट्स बना लीजिए, शॉर्ट नोट्स एक बार आप बना लिए तो किसी भी एग्जाम में, चाहे छत्तीसगढ़ दस नंबर में आए, चाहे बीस नंबर में आए, चाहे पचास नंबर में आए, आपसे बाहर नहीं जाएगा अगर आप अच्छे से पढ़ के प्रैक्टिस करते हैं। सौ रुपये वाला मासिक टॉपिक वाइज टेस्ट जरूर ज्वाइन कीजिएगा। जितने लोग भी यूट्यूब में अभी देख रहे हैं, अगर आप बैच से नहीं जुड़े तो आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं, प्रैक्टिस बहुत जरूरी है, ठीक है। मैं बार बार बोलता हूँ, इसीलिए हम लोग कोई फीस नहीं ले, निःशुल्क क्लास चल रही है और निःशुल्क टेस्ट है ही मान के चलिए। जो सौ रुपये आपको लिया जा रहा है वो केवल टाइपिंग टेस्ट, टाइपिंग का लिया जा रहा है। तीस दिन जो टाइपिंग करते हैं, महीने के पूरे तीसों दिन टेस्ट होते हैं, उसका टाइपिंग का खर्चा आपसे लिया जा रहा है। हमको रिजल्ट चाहिए, ठीक है, चलेगा। अब देखिए हम लोग नलवंश के संस्थापक कौन है, व्याघ्रराज। इस किसके समकालीन थे, ये समुद्रगुप्त के थे, तभी तो समुद्रगुप्त फिर यहाँ आया आक्रमण करने, तो इन लोग लड़ाई ही नहीं किए, इसे गुप्त शासक समुद्रगुप्त ने पराजित कर दिया। बस इतना ही पढ़ना है इसके बारे में, ठीक। फिर उसके बाद वराह राज आए, इस वंश का संस्थापक कहा जाता है वराह राज को, मेन स्पेशली छत्तीसगढ़ में नल वंश के संस्थापक कौन है, तो वराह राज को कहा जाता है। वराह राज से संबंधित क्या है, तो कोंडा गांव के एडेंगा मुद्रा भांड से उनतीस स्वर्ण मुद्राएं मिली है वराह राज की, उनतीस स्वर्ण मुद्रा मिला वराह राज का, ठीक, बस इतना ही याद करना है। फिर इसके बाद इसके बेटा बना भवदत्त वर्मा या भवदत्त वर्मन भी बोला जाता है। इसने क्या उपाधि धारण की थी, तो इसने महाराज और भट्टारक की उपाधि धारण की थी। याद रखेंगे, भवदत्त वर्मा ने महाराजा और भट्टारक की उपाधि धारण की थी। ताम्रपत्र की बात करें तो रिद्धिपुर ताम्रपत्र, ठीक है, उपासक किसके? भगवान शंकर के। तो इतना देख लीजिए भवदत्त वर्मन के बारे में, ठीक है। अब देखिए ये भट्टारक उपाधि पहले ये धारण किया, उसके बाद वो अर्थपति भट्टारक आ, करेगा, ठीक है। तो याद रखेंगे भट्टारक की उपाधि धारण करने वाले इस अंचल का प्रथम शासक कौन था? तो भवदत्त वर्मन। इन्होंने वाकाटक शासक नरेंद्र सेन को पराजित किया था। देखिए यहीं से लड़ाई चालू होता है वाकाटकों की, वाकाटक और इनका नलवंश का। सबसे पहले ये हराया नरेंद्र सेन को। अब नरेंद्र सेन का बेटा आएगा पृथ्वी सेन, ठीक है, वाकाटक वंश का, वो हरा देगा अर्थपति भट्टारक को। ऐसे का पूरा कहानी चलता है, ठीक है। तो सबसे पहले लड़ाई की शुरुआत कहाँ हुई? वाकाटक वर्सेस नलवंश का। तो वाकाटक शासक नरेंद्र सेन को किसने हराया था? तो भवदत्त वर्मा ने, ठीक है। और उसकी राजधानी नंदीवर्धन नागपुर में आग लगा दी थी, यहीं से फिर आग लगना चालू हुआ। अब इसका बेटा आया अर्थपति, उपाधि इसने भी धारण किया भट्टारक की, महेश्वर की, दो उपाधि इन्होंने धारण किया था अर्थपति भट्टारक ने, अब भट्टारक की और महेश्वर की। राजधानी क्या बनाया? तो पुष्करी, याद रखेंगे अर्थपति भट्टारक की जो राजधानी है पुष्करी है। अभिलेख की बात करें तो पाड़िया पाथर लेख कहाँ है? उड़ीसा में मिला है अर्थपति भट्टारक का पड़िया पाथर। और एक क्या मिला है? ताम्रपत्र मिला है, केसरी वेड़ा ताम्रपत्र, ठीक। तो दो चीज़ याद रखेंगे अर्थपति भट्टारक में, एक अभिलेख पड़िया पाथर लेख और दूसरा है ताम्रपत्र में केसरी बेड़ा ताम्रपत्र, ठीक। ये दो चीज़ें मिला है, ठीक। चलेगा आगे देखते हैं। इसे वाकाटक शासक पृथ्वी सेन द्वितीय ने पराजित किया। मैं बोला नहीं, यहीं से लड़ाई की जड़ शुरू होता है। भवदत्त वर्मा ने नरेंद्र सेन को हरा दिया, नरेंद्र सेन का बेटा बोला मेरे पापा जी को हराया हो, मैं तुम्हारे बेटा को हराऊंगा, ठीक है। फिर पृथ्वी सेन बड़ा हुआ और ये फिर उस समय कौन राजा थे अर्थपति, उसको फिर पराजित किया। इसे वाकाटक शासक पृथ्वी सेन द्वितीय द्वारा पराजित किया गया। इसकी राजधानी पुष्करी को नष्ट भ्रष्ट कर दिया, तहस नहस कर दिया पुष्करी को। क्यों किया? क्योंकि इसके अर्थपति के पिता थे भवदत्त वर्मन, वो क्या किया थे, नंदीवर्धन को जो नागपुर है उसको तहस नहस कर दिए थे, ठीक। तो बदला ले लिया, ठीक। एडेंगा ग्राम से भवदत्त वर्मन का एक ग्राम सोने का एक एक थो वन पीस सोने का सिक्का तथा अर्थपति का दो सोने का सिक्का प्राप्त हुआ है, तो इसको याद रखेंगे, ठीक है। तो ये अर्थपति के बारे में पढ़ लिए। आगे देखते हैं इसके बाद कौन आया था, स्कंद वर्मन। थोड़ा थोड़ा कर रहे हैं हम लोग, लेकिन आप नोट्स जरूर बनाइएगा। मैं बार बार बोल रहा हूँ, आराम से बड़े सिलेबस कंप्लीट होगा, लेकिन नोट्स आपका कंप्लीट होना चाहिए, तभी आपको बेनिफिट मिलेगा। और इधर नोट्स के भागने पीछे मत रहिए, परफेक्ट नोट्स मैं आपको दे रहा हूँ, नोट कीजिए, बहुत कलेक्शन करके ये बनाया गया। स्कंद वर्मन, इसकी राजधानी क्या बनाई है? पुष्करी थी, भोपालपट्टनम, ठीक। अभिलेख की बात करें स्कंद वर्मन का कौन सा है? पोड़ागढ़ अभिलेख, जैतूर राज्य भी बोला जाता था, पोड़ागढ़ अभिलेख वहाँ मिला है। नलों का पहला शिलालेख बोला जाता है, शिलालेख क्या है ये? पोड़ागढ़ जो शिलालेख है वह नलों का पहला शिलालेख, अभी तक ताम्रपत्र मिला था, ठीक, अभिलेख मिला था, लेकिन शिलालेख ये पहला है। नंद स्कंद वर्मन का मिला है पोड़ागढ़ शिलालेख।
चलेगा। स्कंदवर्मन किसके उपासक थे? भगवान विष्णु के उपासक थे, ध्यान रखिएगा। इससे पहले जो पढ़े वो शिव के थे, ये विष्णु के आ गए। इसने पोड़ागढ़ में एक विष्णु मंदिर का निर्माण करवाया था। इसने वाकाटक शासक देवसेन को पराजित किया था। ये लड़ाई चल रहा है वाकाटक और इसका नलवंश का लड़ाई चल ही रहा है, याद रखिएगा। ये किसको हरा दिया? फिर देवसेन को हरा दिया, ठीक। छत्तीसगढ़ में सबसे बड़ा साम्राज्य था स्कंदवर्मन का, याद रखेंगे। इसी के काल में नलवंश, ठीक। पोड़ागढ़ शिलालेख नलों का पहला शिलालेख है। पोड़ागढ़ शिलालेख में इन पंक्तियों के साथ प्रारंभ होता है। क्या लिखा है? पोड़ागढ़ शिलालेख ऐसे का बना हुआ है, उसमें आप देखेंगे सबसे पहला क्या लिखा है? विजयी था, विजयी है और विजयी रहेगा। कौन? नलवंश। देखिए कितना बड़ी आ, बात इन्होंने लिख दिया है। उस समय भी ऐसे ही मुहावरे और जो शब्द है उनका प्रयोग होता था। विजय था, विजयी था, विजयी हैं, विजयी रहेंगे। कौन बोला है? तो याद रखिए स्कंदवर्मन लिखवाया अपने पोड़ागढ़ शिलालेख, ठीक। तो इतना ही पढ़ना था इसका, स्कंदवर्मन का। चलिए आगे देखते हैं विलासतुंग। इसको ध्यान से पढ़िएगा। सबसे प्रतापी शासक विलासतुंग था। राजीव लोचन मंदिर का निर्माण कराया था, इसलिए इंपॉर्टेंट है। चले विलासतुंग, तो विलासतुंग का अभिलेख कहाँ से मिला है? राजीव अभिलेख, ठीक। मतलब इसकी जानकारी पूरा राजीव अभिलेख पे ही डिपेंड है। वहीं से जब हम लोग उसको पढ़ते गए तब हमको जानकारी मिलते गया, ठीक। उपासक की बात करें, भगवान विष्णु के उपासक थे विलासतुंग। इस वंश का सर्वाधिक प्रतापी शासक बोला जाता है विलासतुंग को। इसने राजीव में राजीव लोचन मंदिर बनवाया। यह भगवान विष्णु का मंदिर है जो पंचायतन शैली में निर्मित है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा जाता है कौन सा मंदिर है नलवंशी शासनकाल में जो पंचायतन शैली से बना हुआ है, तो राजीव लोचन मंदिर किसने बनवाया? तो नलवंशी शासक विलासतुंग ने, ठीक। कहाँ है? तो राज, राजीव में, ठीक। कालांतर में कलचुरी शासक पृथ्वीदेव द्वितीय के सेनापति जगपाल ने राजीव लोचन मंदिर का जीर्णोद्धार कराया था। इसी को कई बार बहुत लोग कंफ्यूजन में रहते हैं। निर्माण की बात करेगा तो विलासतुंग आएगा, और अगर उसके जीर्णोद्धार की बात करेगा तो जब कलचुरी शासन कर रहे थे तब पृथ्वीदेव द्वितीय, याद रखेंगे पृथ्वीदेव दूसरा बना रहे हैं ना, इसलिए पृथ्वीदेव द्वितीय सेनापति के, उनके जो सेनापति जगतपाल, उनके द्वारा इनका जीर्णोद्धार कराया था। चलेगा, नोट जरूर बना लीजिएगा क्योंकि देखिएगा दिक्कत होने के बाद भी मैं क्लास करा रहा हूँ, ठीक है। यहीं तक करते हैं, नल वंश समाप्त हुआ। कल सरबपुरी वंश पढ़ेंगे, ज़्यादा नहीं पढ़ेंगे, एक ही दिन पढ़ेंगे, फिर आप लोग नोट्स नहीं बनाएंगे, नोट्स बनाना भी बहुत जरूरी है। कल सरबपुरी वंश कंप्लीट कर लेंगे। आज ज़्यादा क्लास नहीं हुआ, पंद्रह बीस मिनट की, बीस मिनट की क्लास, लेकिन एक टॉपिक कंप्लीट हो गया हमारा नल वंश। बस इतना ही आपको पढ़ना था नल वंश पे, ठीक है। इसको नोट्स बना लीजिएगा, जरूर बनाइएगा, मैं बार बार एक एक दिन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। नोट्स बना के पढ़िए, चाहे कोई भी एग्जाम आए आपको फिर परेशान होना ना पड़े। यहाँ से बनाना है आपको, तीन चार पेज है, एक दो तीन चार पाँच छः पेज है, एक सात पेज, सात पेज है मात्र। आज इतने ही होमवर्क दे रहा हूँ आपको, सात पेज है, इन सातों पेज को अच्छे से बना लीजिएगा, ठीक है।
चलेगा। और ध्यान रखिएगा, जिन लोग भी अभी तक हमारे बैच से नहीं जुड़े, एक बार बैच के बारे में बता देता हूँ आपको। तो ये वाला हम लोग का बैच में अभी तक आप नहीं जुड़े, चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आप तुरंत जुड़ जाइएगा, कोई फीस नहीं, पूरा निःशुल्क बैच चलता है। केवल टाइपिंग का जो खर्च आ रहा है वही हम आपसे ले रहे हैं, सौ रुपये महीना ले रहे हैं, जिसमें महीने के पूरे तीसों दिन आपको टेस्ट दे रहे हैं। और ऐसा टेस्ट है जो एक एक पॉइंट को, जैसा शिक्षक भर्ती, सी जी टेट, और आपके सी टेट, सी जी टेट में नहीं आता, शिक्षक भर्ती हो गया आपका, बाकी आपका इसमें आएगा प्रयोगशाला परिचालक में, सी जी पी एस सी प्रीलिम्स में, व्यापम के जितने भी एग्जाम होने सभी में छत्तीसगढ़ पंद्रह नंबर, बीस नंबर, पचास नंबर तक रहते हैं। एक एक पॉइंट को हम लोग कवर करें। देखिएगा जैसे आधुनिक इतिहास आठवां नंबर है, पच्चीस को हुआ है, तो उसमें देखिए छोटे छोटे पॉइंट को भी आपको डिटेल के बस इतना ही पढ़ना है, टेस्ट दिलाना है। जितने नए क्वेश्चन हो सकते हैं सभी नए क्वेश्चन को कवर करने की कोशिश करें, जैसा लेवल है, ठीक है। जैसे आज कितना तारीख है, सत्ताईस तारीख है ना, तो आज का टेस्ट क्या डलेगा, देखिए यहाँ पहुँच चुके हैं टेस्ट में हम लोग। आज के जैसे टेस्ट है डेली हो रहा है ना, तो आज भारतीय छत्तीसगढ़ इतिहास का नौवां टेस्ट चलेगा आधुनिक का, ठीक है। तो ये इतने टॉपिक आपको पढ़ने हैं, तो छोटे छोटे टॉपिक आप पढ़ सकते हैं, तो इसको ज़रूर आप लोग ज्वाइन करके रखिए। अभी तीन सब्जेक्ट चल रहे हैं, देखिएगा इस एक सप्ताह में तीन तीन सब्जेक्ट को हम लोग लेके चल रहे हैं। छत्तीसगढ़ छत्तीसगढ़ के दो टेस्ट ले रहे हैं सप्ताह में, दो टेस्ट पर्याप्त, क्योंकि इतने सारी चीज़ों को आपको एक दिन गैप में ही पढ़ पाएंगे आप। फिर आपका विज्ञान चल रहा था, लास्ट आ गया है, जीव विज्ञान के बाद खत्म हो जाएगा, जीव विज्ञान चल रहा है, एक आध सप्ताह और चलेगा जीव विज्ञान, ठीक है। चौथा पांचवा टेस्ट है, ठीक। तो दो तीन विज्ञान के, दो छत्तीसगढ़ के, उसका गणित हम लोग सातवां टेस्ट पहुंच चुके हैं। गणित में चाल दूरी समय दिया गया है, तीस तारीख को होगा, फिर एक तारीख को आपका करंट अफेयर्स कवर कर रहे हैं। तो ऐसे करके चार चार चीज़ हम लोग कवर कर रहे हैं। तो जिनको भी रजिस्ट्रेशन कराना होगा, आप तैयारी कर रहे हैं प्रीलिम्स का, व्यापम कुछ भी एग्जाम का, बस सौ रुपये दीजिए, जुड़ जाइए, दिलाते रहिए। पचहत्तर तिरासी छियासी चौवालीस इकसठ नंबर नोट करेंगे, पचहत्तर तिरासी छियासी चौवालीस इकसठ। यूट्यूब में डेली आप रिजल्ट भी देखते हैं सभी टेस्ट के बाद, ठीक है। तो चलिए इसको शेयर कीजिए अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में।